नमस्कार दोस्तों, बिट्टू भैया की अम्मा के चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज है स्वतंत्रता दिवस। तो हम लोग आज पचहत्तरवीं स्वतंत्रता दिवस की वर्षगांठ मना रहे हैं। तो आप सभी को, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, मेरे व्यूअर्स हैं, सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। और चलिए आज हम आपके साथ फिर से एक ट्रिक लेके आए हैं, तो देख लीजिएगा आप लोग और बताइएगा, क्योंकि ये जो समस्या है ना सबके साथ होती है, हर लेडीज़ के साथ होती है और यही है चाय से जले हुए बर्तन। क्योंकि आज मेरा बर्तन जो है चाय से पूरी तरीके से जल चुका है चाय बनाते हुए, और चाय से जले हुए बर्तन बहुत ख़तरनाक होते हैं, आप सब समझ सकते हैं। तो चलिए आज उसको करते हैं क्लीन, और चलिए आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ कि आप लोगों के साथ भी अगर कभी ऐसा हो जाए बाय the way, तो आप लोगों को भी कोई दिक्कत ना हो और आसानी से आप लोग साफ़ कर सकें। और, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें आप लोग, जो भी मेरे चैनल पे नए आते हैं सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को वॉच करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगता है और किसी टॉपिक पे अगर आप लोगों को वीडियो चाहिए हो तो मुझे कमेंट में बता दें। तो स्वतंत्रता दिवस की एक बार फिर से आप लोग सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए चलते हैं।
तो ये देखिए, आप देख सकते हैं चाय के बर्तन का हाल क्या हो गया है। और ज़्यादातर हो जाता है सभी के साथ ये सब हो जाता है, क्योंकि हम एक काम के साथ साथ और भी कई काम करने लगते हैं तो भूल जाते हैं। वही मेरे साथ हुआ। तो मैं ये देखिए चाकू से छुड़ाने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन उसके बाद भी ये नहीं निकलेगा क्योंकि ये बहुत बुरी तरीके से जला है। और ये जब ये बर्तन इस तरीके से जल जाते हैं ना तो फिर बहुत मुश्किल होती है। तो ये जो आसान तरीका है हमारा क्लीन करने का, तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है पानी, और उतना पानी डालना है जहाँ तक ये जला हुआ है। और बस इसके बाद हम गैस ऑन करेंगे और ये पानी गर्म करने के लिए रख देंगे। तो बस इसको हम खौलने देंगे, थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे जब तक ये पानी हमारा गर्म हो रहा है, खौल रहा है। जब ये पानी अच्छे से खौलने लगेगा तब हम इसमें वो चीज़ें ऐड करेंगे। तो ये देखिए मैंने ले लिया है बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा होता है ना जैसे कि हम लोग, और ये है नमक और ये है विनेगर और नींबू आप देख सकते हैं, नींबू भी मैंने ले लिए है। तो पानी हमारा खौलने लगा है। तो ये जो हमारा खाने वाला सोडा होता है, देखिए अपने आप पहले से ही उबाल आ रहा है उसमें, और ये देखिए आप जाएगा इसमें खाने वाला सोडा। तो जैसे हम सोडा डालेंगे तो ये इसका रिएक्शन होगा, तो ये बहुत बुरी तरीके से झाग छोड़ेगा। और देखिए मेरे गैस पर भी गिर गया है पूरी तरीके से, कोई बात नहीं, गैस भी बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएगी। और इसके बाद नमक डाल दिया है और ये विनेगर डाल दिया है। इसके बाद हम नींबू निचोड़ देंगे। तो बस हमें इतना ही करना है, कुछ भी नहीं करना है इससे ज़्यादा। और आप देखेंगे अभी क्या होता है इसका। वैसे मैं पहली बार कर रही हूँ, लेकिन फिर भी मुझे यकीन है कि इस साइड इस तरीके से शायद हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो चीज़ें डली हुई हैं ना तो ये बहुत ही कारगर चीज़ें हैं जो हमने अभी इसमें डाली हुई हैं। और देखिए आप इसका जो पानी है वो नीचे गिर गया था गैस में, तो ये भी मेरा एक डबल काम हो गया है। ये भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा, इसका बर्नर भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा, क्योंकि इससे बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है सब कुछ। और ये नींबू के छिलके जो है मैं फेंकने नहीं है, मैंने इसी में डाल लिए थे। और ये देखिए मैंने ये कुकर में लिया है, इसको मुझे धुलना था, पहले से ही धुलने के लिए रखा था, तो इसमें पलट देंगे हम ये पानी। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, उतना गर्म नहीं है, तो आप पानी ही देख सकते हैं, पानी से ही आपको समझ में आ जाएगा कि कितनी गंदगी तो पानी से ही निकल चुकी है। और बाकी का जो है बस हमें थोड़ा सा स्टील वाला जूना लगा देना है, बस इतना ही करना है। और इसके बाद हमारा देखिए अब कुकर भी बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, क्योंकि इसमें मैंने ये पानी भर के रख दिया है। और आप देख सकते हैं, आप लगाते ही यहाँ आपको समझ में आ जाएगा। देखिए आप बिल्कुल लगाते ही ये बिल्कुल क्लीन करने लगेगा और बिल्कुल मेहनत नहीं लग रही है मुझे, बिल्कुल हल्के हाथों से ही लग रही है, कर रही हूँ मैं। और आप देख सकते हैं मैं एक बार ऐसे रगड़ देती हूँ तो वहाँ से बिल्कुल पूरी तरीके से छूट जाता है। तो ये है इसका कमाल। और इस तरीके से अगर बर्तन कभी जल जाते हैं हमारे तो हम कोशिश करें कि बस ऐसे ही कर लें, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं लगता है। और जो भी सामान लगता है ना, ये सामान सारा हमारा घर पे ही होता है, हमें कहीं बाहर लेने नहीं जाना होता है। और ये हमारा जब हमें ये मेथड पता नहीं होता है ना, तो हमें इतना टाइम लगता है इसमें और मेहनत भी लगती है साथ में। तो आप देख सकते हैं हमारा ये पूरी तरीके से क्लीन हो चुका है। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और ये मेथड आपको कैसा लगा ये भी बताइएगा। और अगर आपकी थोड़ी सी भी मदद हो सके इससे तो मुझे बहुत खुशी होगी। और आप देख सकते हैं ये पूरी तरीके से हमारा क्लीन हो चुका है। और भी मैं पानी डालूंगी ना तो आप इसका देखिएगा जादू, तो आप देखेंगे बहुत खुशी मिलती है जब हमारा कोई भी काम इतने आसानी से हो जाता है। और ये देखिए अब आप देख सकते हैं, और मुझे तो बहुत खुशी होती है। देखिए आप, मेरा मतलब इतना क्लीन हो गया है कि आप साइन देख सकते हैं इसकी, मतलब इतना तो नए में भी नहीं लगेगा, इतनी साइन नए में भी नहीं आती है जब हम नया खरीद के लाते हैं। और आप देख सकते हैं मैं कोई फ़िल्टर यूज़ नहीं कर रही हूँ, बिल्कुल रियलिटी दिखा रही हूँ। और मैंने बिल्कुल रियली दिखाया है, बिल्कुल कुछ भी और यूज़ नहीं किया है, कोई केमिकल यूज़ नहीं किया है, मैंने सिर्फ इतना ही डाला है जितना आपको मैंने दिखाया है। और आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा हो गया है हमारा ये बर्तन। और कोई कह ही नहीं सकता है कि ये वो वाला बर्तन है। और उसको अगर हम वैसे सिंपल तरीके से करते तो शायद कभी हमें दिन भर घिसना पड़ता तभी इतना हो पाता और फिर भी इसमें स्पॉट आ जाते, लाइनिंग आ जाती, थोड़ी सी स्क्रैच आ जाते, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये कितना प्यारा हो गया है। तो बस आज के लिए यही है। और अगर हम आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो, आपको हमारा ये मेथड अच्छा लगा हो, आसान सा तरीका है, तो आप सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को और कमेंट में ज़रूर बताएं। तो बाय बाय फ्रेंड्स।